Hello babies and babas, hello boys and girls, hello my dear viewers. My name is Professor Neeti Doshi और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। I hope आप सब स्वस्थ हैं और बहुत बहुत मस्त है। जी हाँ बच्चों, आज अभी इसी वक्त let us continue, let us continue with our Business Law. जी हाँ, हम Business Law की पढ़ाई कर रहे थे। हमने Module 1 में Chapter 1, Chapter 2 ख़त्म कर दिया है। जी हाँ, आज हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा Module 1, हमारा Module 1 chapter number 3। Give this chapter a beautiful star mark, my dear viewers. This chapter in itself, ये चैप्टर में जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं, they are very very important from your exam point of view and from your practical life point of view. अभी ये, अभी जो कंपनी Law स्टार्ट होने वाला है, इसके पहले बेसिक था, इंट्रोडक्शन था, आपको चीज़ें समझाने की कोशिश की गई थी। अभी जो हम सीखने वाले हैं, अभी रियल, रियल चीज़ें जो है, जो आपको पता होनी ही चाहिए, जो आपको my dear viewers पता होनी ही चाहिए। Chapter number 3, very very important, memorandum of association and articles of association. अब तक हमने सिर्फ, सिर्फ सुना था मैम एमओए क्या है, एओए क्या है। अभी तक दो चैप्टर्स में एमओए, एओए का कितना सारा रेफरेंसेस हमने देखा था। ऊपर ऊपर से हमने पढ़ने की कोशिश भी की थी कि वो क्या होता है। मैंने आपको थोड़ा सा ब्रीफ किया था इसके बारे में कि भैया ये क्या है, सो that आपको वो कॉन्सेप्ट वो टाइम पे समझ में आए। जी नहीं, बट अभी ये जो चैप्टर में हम खड़े, खड़े हैं, ये जो चैप्टर हम सीखने जा रहे हैं, यहाँ पे डिटेल में डिस्कशन होगा। आपको वो चैप्टर्स में जितने भी डाउट्स थे Memorandum को लेके, आर्टिकल्स को लेके, वो सारे डाउट्स हमारे बच्चों इस चैप्टर में ख़त्म हो जाएंगे, फुलफिल हो जाएंगे, सॉल्व हो जाएंगे। जी हाँ, शुरू करते हैं memorandum of association and article of association. My dear viewers, मैंने आपको समझाया था ऐसे दो डॉक्यूमेंट्स हैं, ऐसे दो डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिसके बिना किसी भी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन नहीं हो सकता, जिसके बिना किसी भी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन नहीं हो सकता। यानी किसी भी कंपनी को वैलिड लीगली उसे एक स्टेटस देना, कानून की नज़र में उसे एक सेपरेट लीगल स्टेटस देना नहीं पॉसिबल है अगर उसका इनकॉर्पोरेशन नहीं हुआ है तो। और अगर उसका इनकॉर्पोरेशन ही नहीं हुआ है तो Memorandum of Association और Article Association का तो सवाल ही नहीं आता। अगर इनकॉर्पोरेशन करना है तो एमओए और एओए बहुत ज़रूरी है, उसके बिना इनकॉर्पोरेशन नहीं हो सकता। पढ़ेंगे सबसे पहला memorandum of association. Give it a star mark my dear viewers. Section 2 subsection 56 of the Companies Act 2013।
Defines memorandum as, क्या होता है memorandum as? Memorandum of association, इसे हम प्यार से MOA भी कहते हैं, of a company as originally framed and as altered. जो ओरिजिनली फ्रेम किया गया है यानी ओरिजिनली बनाया गया है और उसको ऑल्टर किया गया है यानी थोड़ा थोड़ा उसमें चेंजेस लाया गया है from time to time in pursuance of any previous company law और this Law और this act, यानी इस एक्ट के एक्ट में ऐसा कुछ नया रूल आया है, ऐसा कुछ नया रेगुलेशन दिया है जो हमारे memorandum को साथ के साथ मैच नहीं होता है। तो हमने जो memorandum बनाया था स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में, उसे हमें थोड़ा ऑल्टर करना पड़ेगा, टाइम टू टाइम उसे हमने चेंज करना पड़ेगा as per company law and as और एज पर दिस एक्ट। बच्चों ये जो डेफिनेशन है ना, ये बहुत ही डिटेल में जानकारी नहीं दे रहा है, ये बहुत ही ठीक है क्रिस्प है कि भाई देखो memorandum ऐसा कोई डॉक्यूमेंट है जो आपने बिगनिंग में बनाया है और टाइम टू टाइम उसको आप कंपनी Law के हिसाब से ऑल्टर किए जा रहे हो, ठीक है, ये एक डॉक्यूमेंट है, इतना समझ में आ गया। पर इसमें क्या-क्या चीज़ें आती है ये हम यही चैप्टर में पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे। मेरा एडवाइस होगा ये डेफिनेशन को आप बाय हार्ट कर ले। अभी जो डेफिनेशंस आएंगे ना बच्चों, वो डेफिनेशन अगर आप एग्जाम में कोट करते हो, मान लीजिए आपको पूछा गया है कंटेंट्स ऑफ MOA, मान लीजिए आपको पूछा है एग्जाम में write about the contents of memorandum of association, आप डायरेक्टली आंसर स्टार्ट नहीं कर सकते। मेरा हम्बल रिक्वेस्ट और मेरा सिंसियर एडवाइस आपके लिए होगा, पहले ये डेफिनेशन कोट करें। वो क्वेश्चन memorandum के बारे में हो, आर्टिकल्स के बारे में हो, मीटिंग्स के बारे में हो, डायरेक्टर्स के बारे में हो, शेयर होल्डर्स के बारे में हो, किसी भी चीज़ के बारे में हो, अगर आप डेफिनेशन कोट करते हो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, चलिएगा। The memorandum of association is a fundamental document. I want all of you all to underline. वो एक फंडामेंटल डॉक्यूमेंट होता है। It is the charter of the company and defines its reason for existence. ये कंपनी बनाई क्यों गई है, ये कंपनी का बनाने के पीछे का कारण क्या है, ये हमें पता चलता है बच्चों memorandum of article, memorandum of association and of course articles में से। It lays down the area of operation of the company. जी हाँ, ये कंपनी का काम क्या होगा, ये कंपनी क्या कर सकती है, ये कंपनी क्या नहीं कर सकती है, ये दो डॉक्यूमेंट्स में लिखा होता है, MOA और AOA में। जी हाँ, it also regulates the external affairs of the company in relation to outsider. जी हाँ, कौन से कॉन्ट्रैक्ट कंपनी एंटर कर सकती है, कंपनी किसके साथ डील कर सकती है, ये सब हमें MOA में मिलेगा।
Its purpose is to enable shareholders and those who deal with the company to know what it what its permitted range of enterprises, क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता। It is not, it not only shows the object for the formation, formation का object, company बनाने के पीछे रियल कारण, रियल ऑब्जेक्ट क्या है, but also states that the company cannot go beyond the memorandum of association. देखो बच्चों, जब भी कंपनी बनाई गई है उसके इनकॉर्पोरेशन के टाइम पे एमओए और एओए सबमिट किया होगा। इन दोनों में जो रूल्स मेंशन किए हैं, जो चीज़ें लिखी गई है, उसके आगे, उसके बियॉन्ड कंपनी नहीं जा सकती। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। हम जानते हैं कंपनी को चलाते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, हम जानते हैं कंपनी को चलाते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, हम जानते हैं कंपनी में पैसा लगाते हैं शेयर होल्डर्स, जी हाँ। हम जानते हैं कंपनी को शुरू करने वाले लोग हैं प्रमोटर्स, जी हाँ। मैं कहने का, मेरा कहने का मतलब ये है कि जब भी कंपनी बनाई गई है उसमें जो एमओए और एओए था उसमें जो लिखा है वही चीज़ को फॉलो करके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को ये कंपनी चलानी है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इसके बियॉन्ड, इसके आगे नहीं जा सकते। हाँ, हालांकि कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें लिखी है जो अभी चेंज करनी बहुत, करना बहुत ज़रूरी है in in order to bring the company ahead. Company का डेवलपमेंट के लिए, कंपनी के प्रोग्रेस के लिए कुछ चीज़ें चेंज करनी ज़रूरी है। उसके लिए बच्चों हम ऑल्टर करते हैं, उसके लिए हम एमओए और एओए ऑल्टर करते हैं। ऑल्टर करते हैं यानी उसमें चेंज लाते हैं। अब आप बोलोगे मैडम चेंज कैसे लाता है, एक दिन उठे और चेंज कर दिया डॉक्यूमेंट में? नहीं, उसके लिए बच्चों लगता है हमें परमिशन। किसकी परमिशन लगती है? उसके लिए हमें शेयर होल्डर्स यानी रियल ओनर्स की हमें परमिशन लगती है in order to alter the memorandum of association और Articles of Association. अभी आप बोलोगे इनका परमिशन लगता है, मतलब क्या एक एक जन को फ़ोन करके पूछो हेलो हेलो मैं ना ये लिखा है, अब मुझे ना ये लिखना है, मैंने Memorandum में तो ये लिखा है लेकिन अब मुझे ये करना है क्योंकि कंपनी के लिए अच्छा है, मैं ना कट करके नीचे लिख देता हूँ, मैंने दो जन की परमिशन ले ली है, दो शेयर होल्डर्स की। ऐसा नहीं चलता बच्चों, लेजिटिमेटली मीटिंग रखनी पड़ती है, रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है, वोटिंग करनी पड़ती है। ये थोड़ा हम आगे पढ़ेंगे। अभी के लिए समझ लो कि एमओए और एओए बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो इनकॉर्पोरेशन के टाइम पे बनाया गया होता है। थोड़े थोड़े टाइम में उसमें चेंज लाते हैं, जैसे कंपनी Law में कुछ चेंज आ गया, कुछ अमेंडमेंट आ गया, एक्ट में कुछ अमेंडमेंट आ गया, उस हिसाब से हम एमओए और एओए में चेंज करते हैं। और हमारे कंपनी को इंटरनली अगर लगता है कि नहीं भैया कुछ तो चेंज करना पड़ेगा, ये क्लॉज चेंज करना पड़ेगा, थोड़ा सा इसमें माइन्यूटली डिफरेंट है या जो भी है, उसके लिए हमें परमिशन लगती है। जी हाँ बच्चों, अभी बात करते हैं पर्पस की। पर्पस ऑफ Memorandum, Memorandum का पर्पस क्या होता है? एक्चुअली Actually इस Memorandum को बनाया क्यों गया है, क्यों सब कंपनी को Memorandum of Association की ज़रूरत होती है? मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए। कंपनी के पास एक्चुअल रियल बॉडी नहीं है, कंपनी इज एन इंडिविजुअल, माना कंपनी इज माना, लेकिन उसके पास एक्चुअल उसके तो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं जो उस कंपनी को चलाते हैं। लेकिन outsider, in order to keep the outsiders informed, समझने की कोशिश करो, I repeat myself, in order to keep the outsiders informed, ये डॉक्यूमेंट बनाया गया है जो कंपनी का कच्चा चिट्ठा बताता है कि भाई कंपनी का नाम ये है, कंपनी का रजिस्टर्ड एड्रेस ऑफिस ये है, कंपनी में इन्वेस्टमेंट इतना गया किया गया है, so on and so forth. ये सब क्लॉजेज आते हैं सो दैट आउटसाइडर्स को मालूम है कि ये कंपनी के रीच में क्या है और ये कंपनी के आउट ऑफ रीच में कौन सी कौन सी चीज़ें आती है। तो अगर आप वो कंपनी के साथ डील करते हो किसी भी मैटर में, if you are dealing with that company, you, you have to read the documents. You have to read the documents. क्योंकि क्योंकि कंपनी खुद से बोल नहीं सकती, इसीलिए कंपनी ने MOA और AOA बनाया कि भाई तुम आओ, तुम पढ़ो और तुमको अगर इंटरेस्ट लगता है हमारे कंपनी में तो deal with the company, otherwise don't deal with the company. आगे बढ़ेंगे बच्चों। The purpose of the memorandum is twofold. The purpose of the memorandum is twofold. सबसे पहला, the prospective shareholders, prospective यानी जो जिसने अभी तक इन्वेस्ट किया नहीं है बट फ्यूचर में करेंगे, prospective. The prospective shareholders shall know the purpose, shall know the purpose for which their money is going to be used by the company, for which the money is going to be used by the company. अगर शेयर होल्डर्स इन्वेस्ट कर रहे हैं, अगर शेयर होल्डर्स कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं और उनको मालूम ही नहीं कि कंपनी का एक्चुअली बिजनेस क्या है, कंपनी का एक्चुअली बिजनेस क्या है, शेयर होल्डर्स को पता होना चाहिए। इन शॉर्ट Memorandum में लिखा है कि कंपनी का बिजनेस क्या है, आर्टिकल्स में लिखा है कि कंपनी बिजनेस कैसे करती है। देखिए, which their money is going to be used by the company, the risk they are undertaking in making the investment. अगर शेयर होल्डर्स इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट में कितना रिस्क है वो उन्हें इवैल्यूएट करना है। कैसे? MOA पढ़ के और AOA के बारे में जानकारी लेके। आगे बढ़ेंगे। The outsiders dealing with the company shall know with certainty. Outsiders की बात कर रही हूँ, आप बोलोगे मैडम आउटसाइडर्स यानी क्या? बच्चों क्रेडिटर्स है, डेटर्स है, etcetera etcetera. As to what are the objects of the company and that the contract they are entering into is within the objects of the company. अब मान लीजिए एक एग्जाम्पल है, कंपनी का ऑब्जेक्ट है कंपनी का ऑब्जेक्ट क्लॉज है to make profit, to make profit, उनका वन ऑफ द ऑब्जेक्ट्स है to make profit and to sell manufacturing goods, manufacturing goods बेचना है और उससे उनका है ऑब्जेक्ट है प्रॉफिट कमाना। लेकिन मान लीजिए एक आउटसाइडर आता है, एक आउटसाइडर आता है और वो इनके पास से माल खरीदता है, which is actually not sale of manufacturing goods. Company के एक डायरेक्टर ने झूठ बोल के, कंपनी के एक डायरेक्टर ने झूठ बोल के आउटसाइड से, बाहर से मंगवाया है और यही वो आउटसाइडर को, सॉरी, यही वो आउटसाइडर को बेच रहा है। अगर इसे कंपनी के ऑब्जेक्ट के बारे में पता होता, अगर इसने ये कंपनी का ऑब्जेक्ट पढ़ा होता तो उसे श्योरिटी से पता होता कि ये जो डीलिंग हो रही है ये डीलिंग रॉन्ग हो रही है। इसीलिए बोला जाता है कि जो आउटसाइडर जो भी डील कर रहा है कंपनी के साथ, उससे एमओए और एओए के बारे, बारे में जानकारी होनी ही चाहिए। जी हाँ बच्चों, ऐसे और एग्जाम्पल्स बच्चों आएंगे आगे, अगर आपको ये क्लियर नहीं है तो और ऐसे एग्जाम्पल्स आगे आएंगे, लेकिन अभी के लिए समझ लो कि एमओए और एओए का मतलब ही है कि आउटसाइडर्स को कंपनी के बारे में जानकारी देना। आगे बढ़ेंगे, the memorandum contains the following fundamental clauses. Memorandum में आखिर में होता क्या है, हमने क्लॉजेस पहले भी लेक्चर्स में देखे हैं। देखिए सबसे पहला है नेम क्लॉज, सबसे पहले आता है नेम क्लॉज, सेकंड है डिटेल में नीचे आएगा बच्चों, registered office clause, object clause, liability clause, capital clause and subscription clause. जी हाँ बच्चों, the first that we are gonna study today is under section 4 memorandum. I want all of you all to give it a very beautiful star mark, section 4 memorandum. The memorandum of a company shall state. The memorandum of a company, oh God, the memorandum of the company shall state what? First, सबसे पहला है memorandum में सबसे पहला कौन सा क्लॉज आएगा? सबसे पहले आता है बच्चों name clause. The name of the company, company का नाम क्या होने वाला है, कंपनी का आखिर में नाम क्या होने वाला है। मैंने पहले के लेक्चर्स में आपको एक बहुत ही सुंदर सा टास्क दिया था, आपको एक होमवर्क दिया था, आपको ये कंपनी के लिए बहुत अच्छा सा नाम सोचना था। क्या आप सोचा है आपने? अगर आपने सोचा है तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि हमारे कंपनी का नाम क्या होगा। मान लीजिए अगर ये कंपनी एक पब्लिक कंपनी है, अब आप बोलोगे मैडम पब्लिक कंपनी और प्राइवेट कंपनी के बारे में हमने पहले पढ़ा है, अगर आपको बाई चांस वो याद नहीं है तो पहले वो लेक्चर्स देखिए। पब्लिक कंपनी यानी वो कंपनी जिसमें पब्लिक का पैसा लगा है, public at large, general <coughs> sorry general public का पैसा लगा है तो पब्लिक कंपनी है। It is not closely related but it is general public can invest in this company. And in case if it is a private limited company, उसमें क्लोज रिलेटिव्स, फैमिली, डायरेक्ट, ये सब के अंदर अंदर का लोगों का पैसा इन्वॉल्व होता है, रिलेटिव्स का पैसा इन्वॉल्व होता है, फैमिली फ्रेंड्स का पैसा इन्वॉल्व होता है, इसे प्राइवेट कंपनी कहते हैं। प्राइवेट कंपनी में जनरल पब्लिक इन्वेस्ट नहीं कर सकती। प्राइवेट कंपनी का हमने एक लिमिट देखा था, number of members that a private company can have, share holders मेरा मतलब था। अगर आपको याद है तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, अगर आपको नहीं याद है तो सर्च कीजिए, बुक में देखिए, पहले के लेक्चर सुनिए और हमारे पास दोबारा आइए। अब कहने का मतलब है कि अगर कंपनी, अगर सॉरी अगर कंपनी एक पब्लिक कंपनी है, अगर कंपनी एक पब्लिक कंपनी है तो ए बी सी लिमिटेड होगा कंपनी का नाम, if it is a public company. और अगर वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, अगर वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो उसका नाम होगा A B C private limited. आपको कंपनी के नाम से पता चल जाएगा माय डियर व्यूअर्स। अगर आप फ्यूचर में कभी किसी कंपनी का नाम पढ़ते हो तो आपको पता चल जाएगा, नाम से ही पता चल जाएगा कि भैया ये एक प्राइवेट कंपनी है कि भैया ये एक पब्लिक कंपनी है, प्राइवेट है या पब्लिक है, उससे ही पता चल जाएगा। मुझे बताइए, अगर एक कंपनी प्राइवेट कंपनी है तो क्या वो जनरल पब्लिक से पैसा ले सकती है इन फॉर्म ऑफ शेयर्स? नहीं। तो ये उसका लिमिटेशन था। ऐसे ही आपको नाम से पता चल जाएगा कि कंपनी कौन सी कंपनी है। और अगर वो एक ओपीसी है, वन पर्सन कंपनी है, तो उसके नाम पे, नाम में ओपीसी प्राइवेट लिमिटेड भी होगा। जी हाँ बच्चों, हमने ओपीसी पहले पढ़ा है। आई होप आपको ओपीसी याद है। अगर आपको बाई चांस याद नहीं है तो पहले वो लेक्चर्स देखेंगे। Provided that nothing in this clause shall apply to company registered under section 8. बच्चों सेक्शन 8 यानी चैरिटेबल ऑब्जेक्ट्स, कोई भी कंपनी अगर बनाई गई है चैरिटेबल ऑब्जेक्ट्स के लिए, लोगों का भलो, भरो, लोगों का भला करने के लिए अगर कोई कंपनी काम करती है तो उसको ये, ये क्लॉज एप्लीकेबल नहीं होता है। Provided that nothing in this clause shall apply, ये क्लॉज, ये नेम वाला क्लॉज जो था, ये उनको एप्लीकेबल नहीं होता है अगर कंपनी सेक्शन 8 कंपनी है। आज के बाद किसी ने बोला कि सेक्शन 8 कंपनी का मतलब क्या होता है, तो सेक्शन 8 कंपनी यानी कंपनी विद चैरिटेबल ऑब्जेक्ट्स, यानी उसका काम है लोगों का भला करना चैरिटेबल पर्पसेस के लिए। सेकंड है बच्चों, the state in which the registered office of the company is situated. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी मुझे बताइए, मैंने आपको बहुत ही पहले, थोड़े लेक्चर्स के पहले आई I mean mean, हमारी बात हुई थी रजिस्टर्ड ऑफिस। जब भी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस चल रहा होता है, जैसे ही कंपनी का नाम रखा आपने, उसके बाद आपको आरओसी यानी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को आपको बताना पड़ेगा कि कंपनी के साथ अगर आपको कम्युनिकेट करना है तो आप कौन से एड्रेस पे, यानी आपको कुछ भेजना है, आपको लेटर कुछ भेजना है, कुछ ईमेल भेजना है, तो हमारा एक्चुअली एड्रेस क्या होगा। ईमेल आईडी तो ठीक है, लेकिन रजिस्टर्ड ऑफिस एड्रेस क्या होगा, कंपनी का लोकेशन क्या होगा। मुंबई की कंपनी है तो उसका रजिस्टर्ड ऑफिस मुंबई में कहाँ है, एक एड्रेस दीजिए। उस रजिस्टर्ड ऑफिस को कहते हैं कंपनी का registered office of the company shall be situated. कौन से स्टेट में है, महाराष्ट्र में है, गुजरात में है, गोवा में है, कहाँ है बताइए हमें। The objects for which the company is proposed to be incorporated, very very important object. Company का ऑब्जेक्ट क्या है, कंपनी का पर्पस क्या है, मेन ऑब्जेक्ट क्या है। बच्चों कंपनी क्यों बनाई गई है, सिर्फ बिजनेस करने के लिए, कौन से टाइप का बिजनेस करने के लिए। ऑब्जेक्ट्स वैसे तो बच्चों बहुत ही वाइड कॉन्सेप्ट है, ऑब्जेक्ट्स में कंपनी काफ़ी सारी चीज़ें लिखने की कोशिश करती है। जी हाँ बिल्कुल। Uh, the objects for which the company is proposed to be incorporated and any matter considered necessary in furtherance of thereof. ठीक है। The liability of the members, जो शेयर होल्डर्स है, जो शेयर होल्डर्स है उनकी लायबिलिटी क्या होगी बच्चों, वो शेयर होल्डर्स की लायबिलिटी क्या होगी। वेदर, अब हम बहुत अच्छे से जानते हैं लिमिटेड लायबिलिटी और अनलिमिटेड लायबिलिटी क्या होता है। हमने पहले के लेक्चर्स में कम से कम पांच बार डिस्कस कर लिया है कि लिमिटेड लायबिलिटी और अनलिमिटेड लायबिलिटी क्या होता है। देखो बच्चों, in case of a company limited by shares, अगर कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है यानी कंपनी शेयर्स इशू करके पैसा लेती है, that liability of its member is limited to the pay amount unpaid. मान लीजिए शेयर प्राइस टेन रुपीज़ का है, उसमें six rupees is paid and four rupees is unpaid, तो लायबिलिटी शेयर होल्डर्स की अभी तक सिर्फ चार रुपया ही होगी पर share, only four rupees if any on the shares held by them. अभी मान लीजिए in the case of a company limited by guarantee, अगर शेयर होल्डर्स बोलते हैं हम गारंटी लेते हैं, the amount up to which each member undertakes to contribute, हम गारंटी लेते हैं एक लाख रुपए की, ये होता है मिस्टर ए बोलता है, मिस्टर बी बोलता है मैं दो लाख की गारंटी लेता हूँ, और मिस्टर सी बोलता है मैं पचास हज़ार की गारंटी लेता हूँ। ये जब भी कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी होती है तो इनका लायबिलिटी बच्चों will be limited to the amount of guarantee.
आगे बढ़ेंगे। The assets of the company, जो उनका गारंटी है वो कंट्रीब्यूट कहाँ होगा, to the assets of the company in the event of being wound up. अगर कंपनी बंद होने जा रही है और इन्होंने गारंटी दिया था, गारंटी दिया था तो ये वाइंडिंग अप के टाइम पे जितना भी पैसे का, जितने भी अमाउंट का गारंटी दिया गया था वो उन्हें फुलफिल करना पड़ेगा। While he is a member or within 1 year after he ceased to be the member, अभी मेंबर है या एक साल पहले मेंबर था, for the payment of debts, debts and liabilities of the company or such debts and liabilities as may have been contracted before he ceases to be a member as the case may be. जो अगर हमने गारंटी दी है, कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है, तो वाइंडिंग अप के टाइम पे वो गारंटी अमाउंट उनको देना है। सेकंड है बच्चों, to the costs, charges and expenses of winding up. अगर ये भी वाइंडिंग अप बच्चों, winding up is a huge process, शायद आपको उसके बारे में पता नहीं है, लेकिन थोड़ा सा रिसर्च कीजिए। वाइंडिंग अप एक बहुत बड़ा और बहुत ही एक्सपेंसिव प्रोसेस होता है। तो उस टाइम पे उसका जो भी जो कॉस्ट है, उसका चार्जेस है और उसका एक्सपेंसेस है वाइंडिंग अप का, and for adjustment of the rights of the contributories among themselves, इसका भी राइट जो एडजस्टमेंट राइट्स होता है कंट्रीब्यूटरीज के बारे में कि का, का जो राइट होता है वो भी उनको एडजस्ट करना है बच्चों। जी हाँ, आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो feel free to reach out us in the comment section. I hope आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो। This is Professor Neeti Doshi signing off. Thank you.